दोस्तों, Rajasthan state industrial development and investment corporation limited की तरफ से 217 वैकेंसी यहाँ पर निकली है दोस्त। यहाँ पर तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, तो बस ध्यान से सुनते रहिएगा, हम सारी चीज़ें देखेंगे। आपको अगर आपने डिग्री डिप्लोमा किया या फिर आपने यहाँ पर आपके ग्रेजुएशन कर रखा है तो अलग-अलग फील्ड है, अलग-अलग चीज़ें, अलग-अलग यहाँ पर आपके जो पोस्ट है वो पहले देख लेते हैं हम लोग, उसके बारे में डिटेल में थोड़ी-थोड़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट जितनी भी होंगी वो देखेंगे। तो आप अगर ग्रेजुएशन कर रखा है, डिग्री डिप्लोमा वाले, तो ध्यान से सुनिएगा सारी चीज़ों को फॉर्म अप्लाई करने से पहले, और फॉर्म में कोई गलती नहीं करनी है। सारी चीज़ें यहाँ पर आपकी यहाँ पर मैं डिस्कस कर लेता हूँ। जैसा कि ये राजस्थान स्टेट जो है उनके अंडरटेकिंग, गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग में रहती है ये चीज़, तो उसके अंदर वैकेंसी है। ऑल ओवर इंडिया आप लोग यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हो, तो ऑल इंडिया फॉर्म एलिजिबल रहेगा, एप्लीकेंट एलिजिबल रहेंगे। अब बात आती है रिजर्वेशन, तो रिजर्वेशन सिर्फ स्टेट वालों को मिलेगा। आप जितने भी राजस्थान स्टेट के बाहर वाले हैं वो सभी लोग जनरल कैटेगरी से यहाँ पर फॉर्म फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर देखिए 217 जो वैकेंसी है, अब 217 वैकेंसी कहाँ कहाँ पर निकली है वो लोग, वो चीजें हम लोग देख लेते हैं। तो आपके सामने जैसे कि पूरी लिस्ट दे रखी है, इनको डिटेल में नहीं पर हम देख लेते हैं पोस्ट कौन सी है। डेप्यूटी मैनेजर की पोस्ट है, इसकी एलिजिबिलिटी अलग होगी, ऑब्वियसली मैनेजर वाली चीजें तो हम आगे एलिजिबिलिटी में देखेंगे। फिर आपकी प्रोग्रामर की है, तो प्रोग्रामर है तो ऑब्वियसली कंप्यूटर साइंस और इससे रिलेटेड यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगा। असिस्टेंट स्टेट इंजीनियरिंग, ठीक है, इंजीनियर, तो यहाँ पे स्टेट इंजीनियर, असिस्टेंट इंजीनियर की सिविल, ओनली सिविल लिखा तो सिविल की यहाँ पर डिग्री ऑब्वियसली चाहिए होगी, ये भी देखेंगे। तो यहाँ 49 वैकेंसी इसकी दे रखी है, काफी अच्छा आपके पास मौका है। असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर ग्रेड की 23 है, जूनियर लीगल ऑफिसर की 16 है, तो यहाँ पे एलएलबी वाले भी आ जाएंगे। जूनियर इंजीनियर पावर वाले हैं तो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड होगी यहाँ पे इंजीनियर, तो 3 वैकेंसी है। यहाँ पर अगर असिस्टेंट प्रोग्रामर देखें तो यहाँ पर 2 वैकेंसी है, स्टेनोग्राफर की 19 वैकेंसी है, ड्राफ्ट्समैन कम ट्रेसर सिविल यहाँ पर 15 वैकेंसी है, जूनियर असिस्टेंट की यहाँ पर 80 वैकेंसी है। तो काफी अच्छी आपके यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है। ओके, तो चलिए ये तो आपके पास पोस्ट हो गई। अब इसके बारे में हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट चीजें और क्या-क्या है। तो ये सारी आप देखिए नोटिफिकेशन पढ़ेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है वेबसाइट पर, तो आप लोग पढ़ेंगे तो उसके बाद आपको अगर कोई डाउट लगे तो पूछेगा। देखिए स्टेट के रिजर्वेशन से रिलेटेड काफी डिटेल रहती है, राजस्थान में अलग अलग बहुत सारे क्राइटेरिया है, इसलिए वो लोग, आप लोग राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो आप लोग पहले रीडअप कर लेना सारी चीजें, तो आपको उसके अकॉर्डिंग फॉलो करना है सारी चीजें। सैलरी रिम्यूनरेशन यहाँ पर जो की बात की गई है, देखिए यहाँ पर आपको ये 2 साल का प्रोबेशन रहेगा, आपका जो ट्रेनिंग पीरियड रहेगा 2 साल का रहेगा। तो प्रोबेशन पीरियड में आपको क्या मिलेगा वो सैलरी यहाँ पर बता रखी है, इतनी आपको फिक्स्ड यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। अब जब 2 साल हो जाएंगे कंप्लीट तो आपकी वहां सैलरी बढ़ जाएगी, लगभग 15 से 20 हजार रुपए के आसपास यहाँ पर इंक्रीमेंट हो जाएगा। उसके बाद आपकी सैलरी यहाँ पर रहेगी, तो 10 से 20 के बीच में मान सकते हैं आप आसानी से। तो उसके पहले जो आपको 2 साल तक सैलरी मिलेगी वो बताई गई है। तो यहाँ पर देखिए डेप्यूटी मैनेजर की यहाँ पर बात करें तो 39,000 प्लस है, थर्टी वन थाउजेंड यहाँ पे प्रोग्रामर की, असिस्टेंट साइट इंजीनियर सिविल की twenty six thousand five hundred, assistant account officer की यहाँ पे छब्बीस पाँच सौ, यहाँ पे जूनियर लीगल ऑफिसर की भी सेम है और आपकी जूनियर इंजीनियर पावर की भी सेम है। असिस्टेंट प्रोग्रामर की twenty three thousand seven hundred, stenographer की twenty three thousand seven hundred और एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपकी ड्राफ्ट्समैन की है और जूनियर असिस्टेंट की पंद्रह हजार सौ, ठीक है, ये रहेगी। तो पंद्रह बीस हजार इसमें इंक्रीमेंट हो जाएगा जब आपकी यहाँ पर प्रोबेशन पीरियड आपका जब हो जाएगा दो साल का, उसके बाद, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन सबसे इंपॉर्टेंट है, कौन कौन यहाँ पर एलिजिबल है, कौन कौन यहाँ पर देखिए वो देख लीजिए। डेप्यूटी मैनेजर की पोस्ट अगर देखें तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एंड टेक्निकल की यहाँ पर डिपार्टमेंट की बात कही गई है, तो डिग्री होना चाहिए और आपके सिक्सटी परसेंट मिनिमम मार्क्स होने चाहिए, सिक्सटी परसेंट से नीचे वाले नहीं अप्लाई कर पाएंगे। और डिग्री जो बोली गई है इंजीनियरिंग में बोली गई है, जिसमें सिविल इंजीनियर नहीं मांगा है, सिविल इंजीनियरिंग की नहीं होनी चाहिए, पर एमबीए भी साथ में होना चाहिए, ये ध्यान रखना। लोग ये फॉर्म फिलअप करेंगे पर यहाँ पर एमबीए भी मांगा है with MBA, okay, obviously manager की पोस्ट एमबीए भी यहां पर मांगा गया है। प्रोग्रामर की बात करें तो प्रोग्रामर देखिए, प्रोग्रामर में यहाँ पर कौन कौन एलिजिबल है। प्रोग्रामर में यहाँ पर आपका बी बीटेक मांगा गया है, एमएससी मांगा गया है IT में, कंप्यूटर साइंस में आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन और एमसीए फ्रॉम रिकग्नाइज, एमसीए वाले भी हो सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने एमटेक भी किया गया हो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इसमें, तो आपको भी यहाँ पर एलिजिबल हो, ठीक है। एमटेक कंपलसरी नहीं है, एमटेक अगर किया हो तो बी बीटेक वाले भी एलिजिबल हैं यहाँ पर, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है और लगा हुआ है आगे। असिस्टेंट साइट इंजीनियर में ऑब्वियसली बात है सिविल की यहाँ पर डिग्री मांगी गई है, साठ परसेंट मिनिमम चाहिए कहा है, साठ परसेंट से कम वाले एलिजिबल नहीं होंगे। असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की बात करें तो असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर में देखिए यहाँ पर आपका ग्रेजुएशन होगा, अगर आपने बीकॉम किया है सिक्सटी परसेंट यहाँ पर मांगा गया है। उसके साथ आपको देखिए क्या क्या चाहिए, विथ लिखा है ना यहाँ पर, विथ के साथ इनमें से कुछ भी होना चाहिए। रीडअप करेंगे आप लोग, कहीं अगर प्रॉब्लम आए तो बताइएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए अलग अलग सर्टिफिकेट कोर्सेज होते हैं, वो उससे वो भी होंगे आपके, अगर बीकॉम के साथ तो आप लोग यहाँ पर एलिजिबल है। उसके साथ साथ सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें दे रखी है। डिप्लोमा भी कर रखा कंप्यूटर साइंस में, वो भी आ सकते हैं। IT training, diploma in computer science, computer operating programming, और यहाँ पर देखिए N I E, L I T, R S, Rajasthan state की भी हैं कुछ चीज़ें, तो कुछ यहाँ पर आपको देख लीजिएगा। इसके साथ इनमें से कुछ आपकी क्वालिफिकेशन होगी एक्स्ट्रा, तो आप लोग यहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए जूनियर लीगल ऑफिसर में यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जूनियर लीगल ऑफिसर में यहाँ पर लॉ ग्रेजुएट मांगा गया है, ठीक है। लॉ ग्रेजुएट वाले यहाँ पर जितने भी है प्रोफेशनल डिग्री 55% बताया गया है, उस वाले यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ओके, जूनियर इंजीनियर पावर की बात करें तो डिग्री मांगी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में सिक्सटी परसेंट यहाँ पर भी चाहिए। असिस्टेंट प्रोग्रामर की बात करें तो असिस्टेंट प्रोग्रामर में भी देखिए ग्रेजुएट और higher degree in computer science, computer engineering, computer application, computer science and engineering, electronics, electronics and communication. इसके साथ अलावा, इसके साथ नहीं, इसके अलावा आपने पोस्ट पॉलिटेक्निक डिप्लोमा कर रखा हो, three years diploma in computer science कर रखा हो, graduate with diploma in computer science और एक्सेट्रा यहाँ पर जो भी है, तो ये रीड कर लेना। तो ग्रेजुएशन के साथ साथ आपको यहाँ पे मांगा गया है चीजें, तो ये और लगे हुए हैं, मतलब इनमें से कोई सा भी आपका होना चाहिए।
ठीक है। स्टेनोग्राफर में भी यहाँ पर देखिए सीनियर सेकेंडरी आपका होना चाहिए, आपका जो रिकॉग्नाइज बोर्ड से और इक्विवेलेंट सीनियर सेकेंडरी, उसके साथ आपको एंड लिखा है तो मतलब उसके साथ यहाँ पर सेकंड इनमें से कुछ एक चीजें होगी आपके पास, तो आप एलिजिबल रहेंगे। आप इसे रीड कर लेना, कहीं तकलीफ आए तो पूछना। इसमें काफी ज़्यादा चीजें देखिए स्टेनोग्राफर के अंदर एक्स्ट्रा, तो आप इसको एक बार पढ़ लेना। ड्राफ्टमैन सिविल की बात करें तो diploma in architecture from polytechnic कहा गया है। ऑटोकेड का आपको नॉलेज होना जरूरी है, कंपलसरी नहीं पर नॉलेज होना जरूरी है, ऐसा कहा गया है। सर्टिफिकेट कोर्स ऑफ ड्राफ्ट्समैन, इसके साथ अगर इसमें भी कर रखा हो civil and from National Council of Vocational Trade along with knowledge of AutoCAD, तो ये भी होगा आपके पास, तो आप लोग यहाँ एलिजिबल हो। जूनियर असिस्टेंट की बात करें तो यहाँ भी सीनियर सेकेंडरी होना चाहिए, साथ में एंड लिखा है तो एंड में ये इतनी चीजें हैं आपकी जो यहाँ पर उसमें आती हैं। आप इनमें किसी भी एक तरीके से इनमें मतलब आपने सीनियर सेकेंडरी के साथ ये सब में से कुछ एक चीज कर रखी है तो आप लोग एलिजिबल होंगे। ओके, तो ये चीजें थी, तो आपको जनरल सी चीजें बता दी है। ज्यादा कुछ डिस्कस करता तो ऑब्वियसली वीडियो बड़ा हो जाएगा, ना आप देखेंगे ना कोई और देखेगा। तो यहाँ पर देखिए फिर इन्फॉर्मेशन भी नहीं आएगी। आप कमेंट करिए, Telegram आप ग्रुप ज्वाइन कीजिए, Instagram वगैरह काफ़ी दूसरी चीज़ें भी हैं, वहाँ पर भी आके आप लोग डिस्कस कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा नहीं है वीडियो बना दिया और ख़त्म कर दी चीज़ें और आगे बढ़ गए, ऐसा काम नहीं है। कोई दिक्कत वाली बात आए तो आप लोग आ सकते हैं कहीं पर पूछ लीजिए, ठीक है। एज लिमिट देखिए तो एज लिमिट का देखिए रिलैक्सेशन ऑब्वियसली राजस्थान स्टेट को मिलेगा क्योंकि रिजर्वेशन यहाँ पे लागू होता है। तो आप लोग राजस्थान स्टेट वाले इसे एक बार रीड कर लेना, आपको एज रिलैक्सेशन मिला गया है। अब सबमिटिंग एप्लीकेशन जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो देखिए 17 तारीख से ये एप्लीकेशन चालू हुआ था, 13 नवंबर तक आप लोग रात ग्यारह उनसाठ तक आप लोग यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकेंगे। एग्जामिनेशन फीस देखिए, एग्जामिनेशन फीस आप लोगों जैसे कि अदर स्टेट वाले राजस्थान के अलावा उनको तो देखिए यहाँ पर अगर इस, इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं आप 1 से 8 वाली पोस्ट के लिए तो हज़ार रुपये भरना ही है, मैक्सिमम फीस है। और उसके बाद अगर आप 9 से 10 वाले के लिए कर रहे हैं तो 700 रुपये मैक्सिमम फीस है। बाकी स्टेट वालों की जो रिजर्वेशन है उनके लिए यहाँ पर थोड़ी फीस में देखिए रिलैक्सेशन है, तो वो लोग आप लोग इतनी फीस यहाँ पर पे करेंगे। ओके, सिलेक्शन प्रोसीजर देखिए, सिंपल सा सिलेक्शन प्रोसीजर है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगी या फिर ऑफलाइन भी हो सकती है, दोनों हो सकती है कहा गया है। अब उनमें से मतलब कुछ भी एक होगी, जनरली अभी डिसाइड नहीं है, तो यहाँ पर वो रहेगा। और अगर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा जो कि सिर्फ यहाँ पर प्रोग्रामर में मांगा गया है, उसके बाद यहाँ पे देखिए 1 से 6 में सिर्फ प्रोग्रामर में मांगा गया है। और अभी मैं चलो बताता हूँ, आप पहले देखिए यहाँ पर देखिए रिटन एग्जामिनेशन होगा, रिटन या सीबीटी हो सकता है या ऑफलाइन भी हो सकता है। दो पार्ट में यहाँ पर पेपर रहेंगे, 3 मार्क्स के एक क्वेश्चन रहेंगे। डिटेल सिलेबस और आपका जो डिटेल एग्जामिनेशन का सिलेबस और पैटर्न है वो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, वेबसाइट लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वेबसाइट पर जाके अपनी अपनी जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके आप लोग देख सकते हैं अकॉर्डिंग, या फिर आप कहेंगे कमेंट में तो अलग से एक वीडियो बना देंगे उस पर।
तो देखिए यहाँ पर देखिए 450 मार्क्स का ये पेपर रहेगा, ये 550 मार्क्स का ये वाला पेपर है प्रोग्रामर का, और आप 450, 450, 450, 450, बाकी सब भी 450 वाले ही हैं। बाकी यहाँ पर देखिए 7 8 9 10 या असिस्टेंट प्रोग्रामर, स्टेनोग्राफर, आपका ड्राफ्टमैन सिविल और असिस्टेंट, यहाँ पे 550, 550, 550, 550 मार्क्स। अब जो 550 मार्क्स है उसमें क्या है कि 100 मार्क्स का प्रोफिशिएंसी टेस्ट रखा गया है, तो ये एक्स्ट्रा चीज़ है, अदरवाइज यहाँ पर सिंगल एग्जामिनेशन है बाकी सबकी, ठीक है। अब यहाँ पर 5 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए जो क्वालिफाई कर जाएंगे, ठीक है। तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी यहाँ पर बताए गए हैं, आप वो वाली लिंक देखेंगे detail syllabus and examination pattern वाली, उसमें आपको वो चीज मिल जाएगी। एग्जामिनेशन प्लान है सिलेबस, जैसा कि इसमें कहा है एनेक्सर, एनेक्सर यहाँ पे नोटिस में नहीं है पर अलग से लिंक दे रखी है वेबसाइट पर, उस पर मिलेगा, ठीक है। ओके, सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, तो सेंटर आपको आप एग्जाम, एग्जाम फॉर्म भरेंगे आपको मिल जाएंगे सेंटर्स एग्जामिनेशन के सारे, और यहाँ पे प्रोसीजर पूरा दे रखा है कैसे फॉर्म फिलअप करना है। अगर आप कहेंगे तो इसे भी अलग से फॉर्म फिलिंग करने की प्रोसेस बता देंगे, अदरवाइज आप यूट्यूब पे देखिए, आप बहुत लोगों ने बना रखे होंगे, आप लोग वहां से देख के फॉर्म फिलिंग कर सकते हैं। बस जल्दबाजी मत करना, कुछ गलतियां मत करना, ओके। यहाँ पर थोड़ी सी गाइडलाइन दे रखी है अपलोडिंग की, फोटोग्राफ वगैरह सिग्नेचर की, तो इसमें गलती मत कीजिएगा, ओके, रिजेक्शन मिल जाता नहीं तो एप्लीकेशन को। तो ये कुछ जनरल डिटेल थी, डिटेल थी इसको लेकर। और बाकी यहाँ पर इससे अलावा जो है एग्जामिनेशन पैटर्न और सिलेबस है जो कि आपको स्पेशली बताना था, तो वो अलग से यहाँ पर लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वो मैंने डाल रखी है, वो आप लोग चेक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। 2 साल का प्रोबेशन पीरियड है, उसके बाद आप लोग यहाँ पर आगे काम करेंगे, तब तक ये चीज़ें आपको बता रखी थी, ठीक है। बाकी मैं सारी चीज़ें यहाँ पर ऑलरेडी आपसे डिस्कस ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो ये था आपका पूरा ओवरऑल रिक्रूटमेंट, ठीक है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस और सारी चीज़ें मैंने आपसे डिस्कस कर ली है। कुछ पूछना हो तो ज़रूर पूछेगा, एंड अगर आप बता दीजिएगा कमेंट करके, अगर फॉर्म फिलअप कर रहे हैं आप लोग ये वाले और राजस्थान स्टेट के हैं तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि हाँ हम राजस्थान के भी हैं और फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, और बाहर के स्टेट वाले भी अगर फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ताकि हमें पता चले कौन कौन फॉर्म फिलअप कर रहा है। तो इसके रिगार्डिंग और भी इन्फॉर्मेशन या कुछ चीज़ें हम लोगों को मिलती है, पता चलती है, तो हम रेगुलरली आपसे डिस्कस कर सके। बाकी Telegram ज्वाइन कर लेना, Telegram पर बाकी चीज़ें मिल जाएंगी। सिलेबस और पैटर्न की भी लिंक वहां पर डायरेक्ट डाल देता हूं, तो आपको डायरेक्ट वहां पर भी मिल जाएगी। ओके, तो बाकी सब चीजें हम आगे इसके फर्दर डिस्कस करेंगे। आप इसे एक बार पूरा रीड करना नोटिफिकेशन, कहीं अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो ज़रूर पूछेगा, आपको रीड करना पड़ेगा। ओके, कोई भी अगर आप एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो उसे आपको पूरा नोटिफिकेशन आपको रीड करना है। हम लोग तो देखिए बता देते हैं, पर ऑब्वियसली हम सारी चीज़ें नहीं बता पाते, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं, अलग अलग केसेस पर्टिकुलर भी होते हैं, तो वो केसेस भी आपको आपके लिए रीड करना पड़ेंगे, तो आपको ज़रूरी है वो चीज़। हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया है, काफ़ी अच्छी चीज़ है कि हिंदी में भी मिल रहा है, तो जिसको प्रॉब्लम आती है वो हिंदी में से रीड कर सकेगा।
तो that's it from my side. And जितने भी इंजीनियर्स हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे second channel Times of Engineers जो कि बदल गया नाम, जिसका पहले नाम था टाइम्स ऑफ Technical Knowledge, वो TIMES OF ENGINEERS हो गया, उसे ज्वाइन अप कर लीजिएगा। एंड वहाँ पर आके सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। ई जे एग्जामिनेशन को और उसको और आगे बढ़ाएंगे ज़रूर, आपका सपोर्ट रहा तो, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा वहाँ पर। एंड मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इसी जगह पर, फिर नई इन्फॉर्मेशन, जय नए जो आपके जॉब नोटिफिकेशन को लेकर। एंड फिर मिलूंगा इसी जगह पर। जब तक ऐसी मेहनत करते रहिए और अपनी सेहत का ज़रूर ध्यान रखिएगा। जब तक के लिए चलता हूँ, विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से। जय हिंद, वंदे मातरम।